हाजी कैसे हो मैं हूँ CA डॉक्टर अमित खांडल परेशान हो क्या exam की वीडियो को लेकर बड़े दुखी हो बहुत ज़ादा परेशान हो यार क्या लग रहा है exam होगा नहीं होगा postponement होगा नहीं होगा यार cancel हो जाये तो बड़ी है दुखी कर रखा है यार दुखी कर रखा है परिशान कर रखा है इंस्टिट बताता क्यों नहीं है बार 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 एक्जाम की डेट को बार बार एक्जाम की डेट को पोस्पॉन किया जा रहा है ओ माई गॉड अब क्या होगा अब क्या होगा भई सब लोगों के दमाग में यह चल रहा है आज पता है यार मैंने बहुत सारे वीडियोज देखे एक्जाम के पोस्पॉनमेंट को लेकर मैं तो बड़ा परेशान हो गया मैं तो बड़ा दुखी लुग एक्जाम क्या है चाते के सब लो पढ़ता जा रहा है पता है आप लोगों को कितने नंबर ऑफ केसे सा रहे हैं रोज के छेछेशसाथ साथ हज़ार केस आने लग गए हैं और इंडिया भाई सब साथवे नंबर पर पहुंच गया है आप क्या सोच रहे हो बैसा इस्तती बड़ी खतरनाक होने वाली है situation बड़ी खतरनाक होने वारी बड़ी खतरनाक मेरी बात को मैं आपको बता दू और मैं आपको बता दू यह क्या कह रहे हैं आपको सब इंस्ट्यूट वाले अभी मैंने देखा President साब ने कहा कि भई हम social distancing रखेंगे यार उनका कहना सही है देखो मैं आपको एक बात बताऊं दोस्तों अगर आप अभी President होते हैं आपके सामने भी यही problem होती यार वो आपको एकदम से कैसे बोल दे कि exam cancel हो जाएंगे आपके कितनी दिक्कत होती है पता है आप लोगों को अब यह जो 6 महीने है ना 6 months दोस्तों यह जो 6 months है में और जून इसके बाद में exam होंगे नेवेंबर दिसंबर में पता है आपको इस 6 महीने की चकर में आगे का पूरा cycle खराब होने वाला है President साब को बोलने में दिक्कत है भाई वो नहीं बोल सकते आप समझो आप CA का exam दे रहे हो CS का दे रहे हो CMA का दे रहे हो मैं पक्का बता दूँ आपकी exam cancel होंगे आने वाले एक महीने में आने वाले दो महीने में इतना खतरनाक situation होने वाला इंडिया में आपको डरा नहीं रहा हूं दोस्तों मैं इतना सा कह रहा हूं यार पढ़ाई पर कर लो आप परेशान मत हूं अच्छा मैंने देखा यार बहुत सारे लोग पता है क्या वोड़ रहे हैं यूटूब पर विडियो बना बना के भी आपको वैसे भी देखो एक गुरूप तो देना ही था और एक गुरूप आप नवेंबर में देते तो आप यार पढ़ाई क मुझे नवेंबर दिसंबर में देना है उसमें मैं अभी से दिमाग कैसे लगा दूँ परेशानी है दिमाग में भाई सब इंजाइटी बनी हुई है बच्चे बड़े परिशान है मैसेज पर मैसेज आ रहे हैं बहुत सारे लोगों ने तो फोन तक कर डाले सर बताओ ना ए कम्यू़टी ट्रांसमिशन फेज में अग्या इंडिया भाई सब्णुन्यक्ति ट्रांसमिशन समस्ते होगह एक आदमी में होगया मैंहाइब अकीज मतलो मैं सच आप मानो या मत मानो और मैं आपको बता दू दोस्तों आप यार टेंशन मतलो आप इस समय मस्त हो जाओ ठीक है स्टडीज करो जो गुरूप आपने भर है ना उसी पर फोकस करो दूसरे गुरूप पर फोकस मत करना ना बता देता हूं एक्जाम चाहे नवंबर में हो जाए कोई दिक्कत नहीं है आपने जो गुरूप का भर है उसी पर फोकस करो आप आप दोनो गुरूप के चकर में मत पड़ो मैं सच बता रहा हूं आपका कॉंसेंट्रेशन खराब हो जाए है अगर आपने भर ही दोनो गुरूप है यार दोन के लिए बना रहा हूं यार क्यों नहीं देखते हो आप उनको प्लीज देखो लाइब सेशन देखो बहुत सारे पॉजिटिव वीडियोस आ रहे हैं देखो तुसे यार उनको इंजोई करो उनको है ना मस्तर हो कोई टेंशन नहीं है यार एक्जाम होगा नहीं होगा दिमा दोस्तों चैसाद के लिए criticism मतलबा आप लोग में जहां करेंगे याप लोगों को वहां को कहते हैं किसी का नकिसी का चीनावा मिले मुझे मिलने दोस्तों जो मेरी जो मेरी किस्मत में है और वो भी ना मिल सके ना तो कोई गम नहीं मुझे अपनी मेहनत का किया वा मिले तो दोस्तों मेहनत करो हार्डवर करो फालतू चीजे मत देखो और फोकस करो पड़ाई पर है ना थोड़े नंबर ज्यादा आ जाएंगे आप लोगों के ठीक है ध्यान रखना मेरी इस बात का एक्जाम कैंसील होंगे मैं गैरेंटी दे रहाँ बस फोकस करो इदर उदर की चीजों पर ध्यान मत दो घर पर रहो मस दो रहो यार अभी कौन से कोरो ने आपके लगरा ह 형ma है पेंशन फी रहना है ना जोश दिल में जगाते चलो लास्ट में हांस देल रिंकिया के पापा ही